Hello friends, welcome back to XG Sports. आज का इस वीडियो में मैं फिर से आईपीएल मैच के बारे में बात करने के लिए आया हूँ। तो कल का आईपीएल कैसा रहा हम लोगों को? कल का आईपीएल बहुत अच्छा था। हम लोगों का टीम में आयुष बदोनी और दीपक हुडा, ये दोनों ही हम लोग का पिक करके दिया था। मैं टेलीग्राम टीम में, ओपन पब्लिक टीम में मैं दोनों को पिक करके दिया था। देख सकते हो फुल टॉस पे मेरा रैंक टू आया, बैट बॉल इलेवन पे नॉर्मल सी रैंक आया। Dream11 में उतना अच्छा परफॉर्म मैं कर नहीं पाया क्योंकि मेरा पूरा ही अनएडिटेड टीम था। जो मैंने वीडियो पे डेमो दिखाया था, मैं एडिट करने का टाइम ही नहीं मिला उसके बाद मुझे। सब कुछ होता होता नहीं है। बट देखिए बैट बॉल इलेवन टीम पे आयुष बदोनी, दीपक हुडा दोनों के दोनों था। तो आपको अगर मेरा फाइनल टीम का ऐसा डेमो चाहिए, देखिए ये फाइनल टीम नहीं है, कॉपी पेस्ट मत करना, बट प्लेयर को देखना कौन सा प्लेयर को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, किस सिचुएशन पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो वीडियो को अगर पूरा ना देखोगे ना तो ये चीज़ पता नहीं चलेगा। जो जैसे दीपक हुडा, मनीष पांडे को मैंने कैसे क्यों पिक किया, मनीष पांडे मेरा कैप्टन था, फेल हुआ, बट मैंने क्यों पिक किया ये मैं वीडियो पे बोल देता हूँ। ये सब ना समझ के अगर आप किसी भी लीग पे इन्वेस्ट करते हो ना तो वो गलत हो जाता है एंड आपका लॉस होने का पॉसिबिलिटी होता है। तो मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूंगा, टेलीग्राम चैनल पे आ जाइए, Telegram at the rate XG Sports, Telegram में जाके सर्च कीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वीडियो का कमेंट सेक्शन में पिन कमेंट पे मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा। बिना टेलीग्राम देखे, बिना वीडियो पूरा देखे किसी भी मैच पे इन्वेस्ट करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। जो डोमेस्टिक मैच है, जो, अ, थोड़ा सा, अ, नॉर्मल से डोमेस्टिक मैच है, उसका मोस्ट प्रोबेबली टीम मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ, ऑलमोस्ट सीवीसी सजेशन दे के। बट आईपीएल जैसे मैचेस पे आपका थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन भी जरूरी है। तो स्टार्ट करते हैं regarding the team discussion. Team discussion में अच्छा, आज आप लोग नोटिफिकेशन ऑन करके रखना चैनल का। देखिए पहले तो सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद नोटिफिकेशन ऑन कीजिए चैनल का, क्योंकि आज का मैच में ना मैं शायद यहाँ पे फुटबॉल में जो बहुत बड़ा मैच है, मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग मैच है, पोर्तुगल वर्सेस नॉर्थ मैसेडोनिया। इस मैच का मैं वीडियो शायद कुछ ही देर में, प्रिपरेशन मेरा हो चुका है, इस मैच का वीडियो कुछ ही देर में मैं बनाऊंगा। तो उस वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करके रखना, अगर फुटबॉल का एक एक्सीलेंट आपका एनालिसिस चाहिए तो, ठीक है। और कमेंट करके भी बताना आप लोग ये फुटबॉल का वीडियो के लिए कितना एक्साइटेड हो, हो। तो बात करते हैं SRH vs RR का बिना टाइम लेके। देखिए यहाँ पे ना सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, मतलब प्रॉब्लम नहीं बताऊंगा मैं, सबसे पहले तो पिच का बात करते हैं। पिच कैसा है, पिच पे ये, ये जो पुणे वाला जो पिच है ना, इस पे ना मतलब इसका मिट्टी थोड़ा सा ब्लैक सॉइल टाइप का है, मतलब इस पे ग्रिप बहुत अच्छा आ सकता है, क्रैक आ सकता है। देखो पहला मैच है तो आज क्रैक नहीं आएगा, but spinners will play a good role here, ठीक है। पेसर्स का बाउंस मिलता है, पेसर्स को स्विंग मिलता है, तो उस कंडीशन में कौन सा स्पेशल कौन सा स्पिनर इंपॉर्टेंट है ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। देखिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे है ना, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको तीन जो बड़े नाम हैं, बड़े नाम आपको लेना पड़ेगा। एक तो है Sanju Samson, Jos Buttler, Nicholas Pooran. आपके पास कोई तो ऑप्शन नहीं है, ये तीनों को स्मॉल लीग टीम का आपको लेना पड़ेगा। पूरन बहुत अच्छा फॉर्म पे था, ठीक है, India वाला सीरीज पे 61, 60, 62 लास्ट तीनों इनिंग्स India के खिलाफ, India पे, ठीक है। तो पूरन एक क्वालिटी बैट्समैन है और इनको 10 करोड़ रुपए देके खरीदा गया है, तो पूरन को आपको छोड़ना नहीं चाहिए। नंबर वन विकेट कीपिंग में भी पॉइंट दिलाएंगे। उसके बाद बटलर, बटलर तो राजस्थान रॉयल्स के लिए मतलब one of the main striker है। आपको पता है बटलर का जो प्लेइंग स्टाइल है, जो आरआर है ना, ये मुझे भयंकर दिख रहा है in the terms of the इनका जो ओपनिंग फोर कॉम्बिनेशन है। देखिए बटलर, जायसवाल, यशस्वी जायसवाल, उसके बाद देवदत्त पालिकल जो आरसीबी पे था वो अब आरआर पे है, देवदत्त पालिकल भी आ चुका है, और उसके बाद आपका संजू सैमसन। ये जो टॉप फोर का जो कॉम्बिनेशन है आरआर का, ये खतरनाक कॉम्बिनेशन है, ठीक है। उस पे देखो अगर चेज करेगा ना तो संजू सैमसन का रोल थोड़ा सा कम हो सकता है। चेजिंग पे आप संजू सैमसन को थोड़ा सा ड्रॉप कर भी सकते हो, ये ग्रैंड लीग का कहानी है, ठीक है। बट संजू सैमसन एक, एक ऐसा प्लेयर है ना जो इस ग्राउंड पे जो मैच हो रहा है ना, इस ग्राउंड पे इनका अच्छा रिकॉर्ड है, ठीक है, और अच्छा रिकॉर्ड है, शायद एक सौ भी है, और सौ है ना वो आ, ये SRH के खिलाफ ही है सौ, मतलब अगेंस्ट SRH संजू सैमसन ने ऑलरेडी एक हंड्रेड स्कोर किया है। पसंद करते हैं SRH को खेलना, और SRH की टीम में अब कौन नहीं है, राशिद खान नहीं है। जो एक प्रेशर सिचुएशन था वो प्रेशर सिचुएशन बहुत हट गया है। तो संजू सैमसन भी आपका एक पिक होना चाहिए। बैटिंग फर्स्ट ऑब्वियसली एक कैप्टन वाइस कैप्टन पिक होंगे, ठीक है। बैटिंग फर्स्ट पे मतलब संजू सैमसन को आप सी वी सी कर सकते हो बटलर के साथ भी, और निकोलस पूरन भी आपके लिए तीनों के तीनों अच्छा खासा सी वी सी का चॉइस आपका बन सकता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में देखिए आपको केन विलियमसन को लेना पड़ेगा। केन विलियमसन एक ऐसा खिलाड़ी है जो तीन नंबर वन डाउन पे बैटिंग करने आएंगे और पकड़ के रखेंगे, ठीक है। ये, ये बंदा कुछ भी कर सकते हैं, तो इनको आप ड्रॉप मत करना। उसके बाद देवदत्त पालिकल, ये आरसीबी के लिए लास्ट सीजन जो ओपन करके जो फ्लुएंसी दिखाया था ना, उसके लिए देवदत्त पालिकल एक बहुत बड़ा पिक इस मैच पे होगा। कंसिस्टेंट पिक है, बड़ा पिक नहीं कहूंगा मैं, कंसिस्टेंट पिक कहूंगा, ठीक है। आपको ऐसा प्लेयर को Dream11 पे लेना पड़ेगा या फिर दूसरे फैंटेसी एप्लीकेशन पे। देखो कॉपी पेस्ट ना करके एक पॉइंट्स का कैलकुलेशन करना जरूरी होता है। उस सेक्टर में ना आपका ये देवदत्त पालिकल आपके लिए बहुत अच्छा पिक साबित हो सकता है। उसके बाद, उसके बाद जो थर्ड जो पिक जाएगा ना, इस पे थोड़ा बहुत आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, ये आपका खुद के ऊपर जाएगा क्योंकि मैं यहाँ पे कंफ्यूज हूँ और यही आपका ग्रैंड लीग का अपने लक पे ऊपर जाएगा। ये मेरे ऊपर आप मत छोड़ो, कुछ अपना सिचुएशन भी आप लगाओ इस पे। तो उस पे पिक कौन कौन कौन, देखिए मैं आपको बता देता हूँ पिक कौन कौन हो सकता है। पहला नंबर पे तो Rahul Tripathi, selection percentage wise सबसे हाईएस्ट सिलेक्शन परसेंटेज राहुल त्रिपाठी का सेकंड थर्ड ऑप्शन पे है। तो राहुल त्रिपाठी केकेआर के लिए बहुत अच्छा खेला था और पुणे का ग्राउंड पे भी इनका खेलने का एक्सपीरियंस है, क्योंकि जो आरपीएस जो टीम था, जो, अ, राइजिंग पुणे सुपर जायंट्स जो टीम था, अ, जो दादा का कैप्टनसी में, जो सं-, संजीव गोयनका का जो ओनरशिप है जो टीम था, उस टीम पे भी राहुल त्रिपाठी थे। तो राहुल त्रिपाठी को इस पुणे का ग्राउंड का एक्सपीरियंस अच्छा खासा है और इनसे 30 35 40 रन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है, ये तो एक बात है। उसके बाद हेटमायर, हेटमायर एक ऐसा चॉइस है ना, हेटमायर का देखो मुझे तो पहला बात ये लगता है जो हेटमायर को बहुत कॉस्टली खरीदा गया है, इतना, इतना मतलब फिनिशर है, ठीक है, हार्ड हिटर है, ठीक है, बट इस-, इसके लिए ये 8-9 करोड़ रुपए खर्चा करना ये बहुत ही ज़्यादा मेरे हिसाब से तो ये हाई मतलब हाई प्राइस पे गया है, इतना ज़्यादा पिक मतलब है नहीं हेटमायर का। बट हेटमायर का एक खासियत क्या है ना, ये ना पूरा ग्राउंड फील्डिंग करता है, आप देखना जहाँ पे भी बॉल है वहाँ पे हेटमायर होगा, ठीक है। कैच बहुत अच्छा पकड़ता है, ये 2-3 कैच तो ले लेंगे, तो कैच का 8 पॉइंट होता है तो 24 पॉइंट, साथ में अगर आके हिटिंग करके अगर 15-20 रन 30 रन करके देता है तो आपके लिए एक 40-45 रन का 45 पॉइंट का एक पिक हेटमायर बन जाता है, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी बात है हेटमायर का because of his fielding. But 8 crore का प्लेयर मुझे तो मतलब 8 करोड़ में खरीदा है तो ख-, खेलना मतलब खिलाना पड़ेगा, बट अगर मतलब मेरा टाइप का नहीं है बॉस, एकदम सीधी सी बोल रहा हूँ, आपको कोई किसी को अच्छा लगता है तो आप ले सकते हो, बट मेरे टाइप का नहीं है। उसके बाद, उसके बाद आते हैं यशस्वी जायसवाल, यंग प्लेयर है, पिछले सीजन बहुत अच्छा गया था, इस सीजन और भी अच्छा जा सकता है, आप पिक कर सकते हो। बट यशस्वी जायसवाल का चीज़ है, ये कौन सा नंबर पे ओपन करना चाहिए, डेब्यूट पालिकल भी है ना, तो ये थोड़ा सा मुझे देखना पड़ेगा पोजीशन कौन सा है, वो जाए शायद आप I hope RR इसको थोड़ा सा नीचे ना भेज दे, ठीक है, क्योंकि पार्टिकल आ गया है तो वो थोड़ा सा देखना पड़ेगा। अच्छा खासा फॉर्म पे है प्लेयर, टच पे है नहीं, रिसेंट एकदम रिसेंट फॉर्म में उतना अच्छा नहीं है, बट प्लेयर खतरनाक है, ठीक है, यंगस्टर है और इस आईपीएल में वॉच आउट प्लेयर हो सकता है। उसके बाद मेरे लिए जो तीन प्लेयर है, जो तीन प्लेयर के ऊपर मैं ग्रैंड लीग पे रिस्क लेना चाहता हूँ ना, वो तीन प्लेयर है Rassie van Dussen, Glenn Phillips, Abdul Samad, ठीक है। देखिए रूसी वैन डूसन ना मेरे लिए मेरा बहुत फेवरेट पिक है, ठीक है। जो लोग टेलीग्राम पे हम लोग के साथ जुड़ चुके हो उन लोग को पता है, मैं और नहीं तो ये तो न्यू चैनल है, जो पुराने चैनल में जो यूजर्स थे तो उनको तो पता है लाइक मैं रूसी वैन डूसन को लेकर खेलना कितना पसंद करता हूँ, ठीक है। मैं वाइस कैप्टन भी बनाता हूँ अगर फास्ट मतलब फास्ट बैटिंग रूसी वैन डूसन का आता है। मुझे प्लेयर बहुत पसंद है, बहुत अंडररेटेड प्लेयर है, but T twenty world cup में इन्होंने दिखा के गया था ये क्या कर सकता है, तो मेरे लिए एक फेवरेट पिक है, बट शायद आज अवेलेबल नहीं होगा रूसी वैन डूसन। तो उन केस में मेरे लिए और दो ऑप्शन है, एक तो है ग्लेन फिलिप्स और दूसरा है अब्दुल समाद। देखिए ग्लेन फिलिप्स ना एक ऐसा प्लेयर है ना जो इनको ना सब कोई इग्नोर करता है, बट इनको इग्नोर करना ना मेरे लिए मतलब मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि पता है टी ट्वेंटी पे ग्लेन फिलिप्स का नाम पे चार तीन चार हंड्रेड है और इनके नाम पे और भी कुछ फिफ्टी प्लस स्कोर है, जो करना चार हंड्रेड करना बहुत बड़ी बात होता है टी ट्वेंटी में, चाहे आप आईपीएल में कर रहे हो, चाहे आप इंटरनेशनल टी ट्वेंटी पे कर रहे हो, चाहे आप बीबीएल में कर रहे हो, चाहे ओवरऑल जो स्टैट का बात है ना, जो इस लेवल का, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ क्लब लेवल का मैच पे हंड्रेड किया, ग्लेन फिलिप्स एक इंटरनेशनल खिलाड़ी है, तो आप समझ सकते हो जो फोर जो हंड्रेड इन्होंने जो किया है ना ये बहुत खतरनाक है। और SRH का जो बैटिंग ऑर्डर जो है, देखिए SRH के पास अब जॉनी बेयरस्टो नहीं है, अब डेविड वार्नर नहीं है, तो ग्लेन फिलिप्स ना can be a very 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 dangerous player, watch out for this player. और सबसे बड़ी बात क्या है ना, ये बॉलिंग भी कर सकता है, बॉलिंग कर सकता है, इसीलिए मतलब ये और भी खतरनाक पिक साबित हो सकता है आप लोगों के लिए अगर खेलते हैं तो। देखते हैं खेलते हैं या फिर नहीं। उसके बाद कौन आता है, अब्दुल समाद। अब्दुल समाद को SRH रिटर्न किया था। देखिए ये थोड़ा सा हीटिंग पोजीशन में, फिनिशर पोजीशन में बैटिंग करने आता है। अब्दुल समाद के ऊपर SRH ने भरोसा जगाया तो बहुत अच्छी बात है। आप इनसे जो कल का जो काम जो अभिनव मनोहर संगानी ने किया था लास्ट में आके हिटिंग करना प्रॉपर, आप अब्दुल समद से भी यही उम्मीद कर सकते हो, बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करना अब्दुल समद से। उसके बाद देखिए, उसके बाद प्रियम गर्ग, करुण नायर और आर सम्राट, रवि सम्राट, ठीक है, ये कर, मतलब कर्नाटका का बैट, मतलब बैट्समैन है, ये अच्छा खासा फॉर्म पे है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में और प्रैक्टिस मैच पे भी इनका फॉर्म बहुत अच्छा था। रवि सम्राट बहुत ब्यूटीफुल प्लेयर है, ठीक है, देखते अगर खिलाते हैं नहीं। प्रियम गर्ग अंडर नाइनटीन का कैप्टन है, पहला आईपीएल, देखना पड़ेगा कैसे परफॉर्म करते हैं। करुण नायर, इनके पास तो भाई दुनिया का एक्सपीरियंस है, ये कहाँ पे नहीं खेला है। अगर मेरे ख्याल से तो ये के के आर से स्टार्ट करके पंजाब, दिल्ली सब जगह पे होके आया है। इनके पास तो इतना एक्सपीरियंस है ना, मतलब ये तो मतलब प्रो बन चुका है आईपीएल का, जो कैसे टीम पे टीम, टीम पे टीम, टीम पे टीम। चलिए ठीक है, आप ले सकते हो, आपका टीम पे भी, आपका टीम पे भी करुण नायर आएगा तो कुछ ना कुछ तो आ, नया भी चीज़ हो ही जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं बोलूँगा, थोड़ा बहुत मजाक कर लिया तो ठीक है। अच्छा, उसके बाद मेरे लिए देखिए अभी के लिए मैं पिक राहुल त्रिपाठी के साथ जा रहा हूँ, बट ये मेरा कॉम्बिनेशन टॉस के बाद चेंज होगा और चेंज कहाँ पे होगा, होगा वो टेलीग्राम चैनल पे होगा। तो टेलीग्राम चैनल पे लिंक पे डिस्क्रिप्शन है, तो सॉरी डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, लिंक पे डिस्क्रिप्शन कैसे हो सकता है, ठीक है, तो वो वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि देखिए हर एक प्लेयर के बारे में इतना यूटिलिटी बताना ये आसान काम नहीं है, क्योंकि इसके लिए मुझे ऑलमोस्ट दो से तीन घंटा चार घंटा से मुझे लिटरली स्टैट लेके, पिच रिपोर्ट लेके, सारे कॉम्बिनेशंस लेके ना मुझे एनालिसिस करना पड़ता है, उसके बाद ही एक पब्लिक पे आके ऐसे हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, उसके बाद देखिए एडन मार्करम, इनको खेलने का बहुत चांसेस है और मेरा बहुत फेवरेट प्लेयर है, बैटिंग करता है, बॉलिंग करता है, ऑफ स्पिन करता है, ओपोनेंट के पास दो से तीन लेफ्ट हैंडर है, तो इनको आपको पिक करने का जरूरत हो सकता है। Quality batsman, quality part time bowler, off spin करता है तो जरूरत पड़ सकता है इनका, ठीक है। और कंसिस्टेंट है, ये नहीं ये आपको डुबा के जाएगा, ये कुछ ना कुछ करके जाएगा आपके लिए। एक मतलब प्रॉपर एक प्लेयर, मतलब एमवीपी प्लेयर आप बोल सकते हो इनको। वाशिंगटन सुंदर, वाशिंगटन सुंदर का ना लास्ट सीजन पे फॉर्म अच्छा नहीं था, बट यहाँ पे अगर पहले बॉलिंग करना वाशिंगटन सुंदर को आप पिक कर सकते हो। इनका ये भी ऑफ स्पिनर है, ओपोनेंट के पास लेफ्ट हैंडर है, ठीक है, वो बहुत बड़ी बात है, ये पॉइंट को ऑब्जर्व करो आप, ठीक है। एडन मार्करम, वाशिंगटन सुंदर दोनों खतरनाक खिलाड़ी हो सकते हैं, बट यहाँ पे ना प्रॉब्लम ये है ना, ये तीन विकेट कीपर लेने के वजह से ना ऑलराउंडर दो से ज़्यादा हम लोग ले नहीं पाएंगे। बॉलर ऑलराउंडर पे हम लोग को ग्रैंड लीग पे आपको रिस्क लेना ही पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, तो मैं हर एक प्लेयर के बारे में आपको बताता हूँ। उसके बाद जिमी निशम, जिमी निशम देखिए मुंबई पे थे, ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, तो यहाँ पे मुझे लगता है खेल सकते हैं। बैटिंग में थोड़ा सा लोअर डाउन आएगा, बॉलिंग ठीक ठाक कर लेंगे, ओके ओके पिक है, आप ले सकते हो। डर्ली मुचेल मुझे लगता नहीं है खेलेंगे। रोमारियो शेफर्ड बहुत बड़े प्राइस पे खरीदा गया है रोमारियो शेफर्ड को, ठीक है, ये एक अच्छा पिक है, हिटिंग कर सकता है। मतलब, मतलब देखिए ये रोमारियो शेफर्ड हो गया, ओडेन स्मिथ हो गया, इन्होंने ना ये लोग ना अपकमिंग वेस्ट इंडीज का स्टार है। लाइक अभी जैसे आप Dwayne Bravo, Kieron Pollard, Andre Russell, इन लोगों को जानते हो ना, ये लोग अपकमिंग में आएंगे, इनका अभी जनरेशन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे टाइप का प्लेयर है, देखना पड़ेगा जो कैसे परफॉर्म करते हैं। सीपीएल में तो बहुत अच्छा परफॉर्म किया था और हम लोग को पता भी था, जो बहुत सारा टीम पे हम लोग का वाइस कैप्टन भी हुआ करता था। उसके बाद मेरे लिए दो बहुत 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 इंपॉर्टेंट पिक कौन कौन हो सकता है ग्रैंड लीग पे, भाई अभिषेक शर्मा, रियान पराग, दोनों टीम का दो प्लेयर, ठीक है। अभिषेक शर्मा बैटिंग कर सकता है, बॉलिंग कर सकता है, रियान पराग अलग ही लेवल का प्लेयर है, ठीक है। ये दोनों के दोनों प्लेयर एक अलग लेवल का प्लेयर है। मैं इन दोनों के साथ ग्रैंड लीग पे खेलना बहुत पसंद करूंगा और मुझे स्लाइटली चांस ये लग सकता है रियन अभिषेक शर्मा ऊपर बैट करने आएंगे और रियन पराग को भी प्रमोशन मिलेगा। रियन पराग का प्रॉब्लम ये है ना, ये जो इनका पांच नंबर पे पहले इनका बैटिंग मिलने वाला है नहीं रियन पराग को, ठीक है, क्योंकि पहला चार आरआर के पास कौन कौन है, देखिए संजू सैमसन, संजू सैमसन नहीं, जॉस बटलर, जायसवाल, देवदत्त पडिक्कल, संजू सैमसन, तो ये चार पोजीशन तो ब्लॉक है, इस पे रियन पराग आ नहीं सकते, बट पांच नंबर पे रियन पराग आएंगे। उस केस में आप थोड़ा सा ओपनिंग कॉम्बिनेशन पे आप रिस्क ले सकते हो, ओपनर ड्रॉप कर सकते हो, इस साइड का बॉलर उठा सकते हो, लाइक भुवनेश्वर कुमार का लास्ट टाइम जो मोहम्मद शमी ने किया था, आज भुवनेश्वर कुमार भी वही हालत कर सकता है, ठीक है। तो ऐसा टाइप का अगर आप पिक कर रहे हो ना, तो इस कॉम्बिनेशन में आप रियान पराग को ले लो, क्योंकि बॉलिंग भी अच्छा कर, कर लेता है। तो रियान पराग एक बहुत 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 बढ़िया पिक है। But Abhishek Sharma left armer, left armer Abhishek Sharma ये भी एक बहुत अच्छा पिक है, क्योंकि अभिषेक शर्मा देखिए सनराइजर्स के पास प्रॉपर जो ओपनिंग कॉम्बिनेशन है ना वो है नहीं, ठीक है। तो उन केस में क्या होगा, केन विलियमसन तो तीन पे आएगा, निकोलस पुरन आएंगे चार पे। तो प्रॉब्लम कहाँ पे है सनराइजर्स का, प्रॉब्लम है ओपनिंग पे। ओपनिंग पे राहुल त्रिपाठी के साथ अभिषेक शर्मा का कॉम्बिनेशन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि राहुल त्रिपाठी को ओपन करना ही पड़ेगा, उसका केकेआर के लिए थोड़ा सा नीचे खेलता था तीन चार नंबर पे, यहाँ पे ऑप्शन नहीं है क्योंकि केन विलियमसन है और निकोलस पुरन है। बट इनके पास ना जो मतलब आ, मतलब आ, क्या बोलूँ, मतलब जो ओपनिंग है ना राहुल त्रिपाठी के साथ अभिषेक शर्मा छोड़ छोड़ के मुझे ओपनिंग दिख नहीं रहा है, क्योंकि अगर ग्लेन फिलिप्स खेलते हैं तो ये नीचे आएंगे, ये ओपन पे नहीं आएंगे, ठीक है। तो मुझे फील आ रहा है Abhishek Sharma can open up the innings, तो मैं इनको भी लेके चलना पसंद करूंगा, बट रियान पराग भी ले लो, ठीक है। अभी देखो बहुत सारे लोग टेलीग्राम पे बिना ज्वाइन करके वीडियो पे आकर कमेंट करते हो, आपका टीम लेकर अभिषेक शर्मा लिया, ये हुआ वो हुआ और हम लोग का ये प्रॉब्लम हो गया। भैया वीडियो पूरा नहीं देखोगे ना तो एक नंबर तो नहीं होगा। दूसरा चीज़, खेलना है तो टेलीग्राम पे आ जाओ, वीडियो पूरा देखो, वीडियो को लाइक करो। वीडियो को लाइक करने में ना एक पॉजिटिव एनर्जी आता है। Like the video, subscribe the channel and turn on the notification bell, ठीक है। तो देखिए अभी के लिए मैं इसी रीज़न के वजह से मैं अभिषेक शर्मा ना लेके वॉशिंगटन तो सेफ ले रहा हूँ, क्योंकि वॉशिंगटन तो खेलेंगे, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, उसके बाद देखो, उसके बाद पहला पिक आएगा मेरा भुवनेश्वर कुमार। भुवनेश्वर कुमार को मैं लेके चलूंगा इस मैच पे, हंड्रेड परसेंट लेके चलूंगा। Bhuvneshwar Kumar can do some swing, क्योंकि इस का बेटर बॉलर भुवनेश्वर कुमार है। उसके बाद देखो, उसके बाद आपके पास बॉलिंग में इतना सारा ऑप्शन है ना, ऊपर से तो किसको लोगे किसको नहीं लोगे, यही लेके कंफ्यूजन आ रहा है, ठीक है। मैं ना यहाँ पे टी नटराजन इसको भी मतलब पिक करना बहुत पसंद करूंगा। टी नट मतलब नटराजन का, क्योंकि ये बॉलर भी फॉर्म पे है एंड मतलब इंज्योर्ड भी नहीं है, तो T Natarajan all time a good T twenty bowler, ठीक है। अब आपके पास ऑप्शन नहीं बच रहा है, अगर ऑप्शन नहीं बच रहा है तो यहाँ से आपको थोड़ा सा रोटेट करना पड़ेगा। पहले एक बॉलर ले लेता हूँ तो उसके बाद बैटिंग सेक्शन में जाके मैं थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ, जैसे कल भी मैंने किया था। तो बॉलर में देखिए, बॉलर में आपके मेरे लिए भुवनेश्वर कुमार और टी नटराजन दोनों मेरे टीम पे होगा। आप देखिए, आप कितना सारा ऑप्शन है, प्रसिद्ध कृष्णा, रविचंद्रन अश्विन या चाहल, ट्रेंट बोल्ट। यहाँ पे चाहल एक जेन्युइन विकेट टेकर है और रवि अश्विन भी एक अच्छा खासा पावर प्ले में सबसे ज़्यादा विकेट रवि अश्विन का है। और ऑपोजिट साइड में ना SRH के पास ओपनर सही ढंग से नहीं है, ठीक है। देखना पड़ेगा कौन ओपन कर रहा है, उसके ऊपर बेस करके चाहल वर्सेस रवि अश्विन, ये दोनों का पिक होगा, ठीक है। और ट्रेंट बोल्ट, भाई ट्रेंट बोल्ट को तो पहला इनिंग्स में छोड़ना मत, अगर बॉलिंग करे ना, चाहे आपको कुछ बड़ा प्लेयर ड्रॉप करना पड़े तो करो, बट ट्रेंट बोल्ट को मत छोड़ो, ठीक है। ट्रेंट बोल्ट एक पहला इनिंग्स पे बहुत अच्छा बॉलिंग करते हैं, ये तो नॉर्मल सी बात है, आप मुंबई के लिए बहुत देख चुके हो ये कहानी, ठीक है। प्रसिद्ध कृष्णा बहुत बड़े प्राइस में इसको क-, मतलब खरीदा गया है, डेथ में अच्छा बॉलिंग करते हैं, ओडीआई में India के लिए अच्छा फॉर्म पे था, तो देखना पड़ेगा कैसे इनको भी आप पिक कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बहुत सारा ऑप्शन है। उसके बाद आपके लिए आता है बहुत बढ़िया पिक श्रेयस गोपाल। देखिए राशिद खान नहीं है, SRH का एक स्पिन का जो बैटन है ना वो श्रेयस गोपाल के पास है, ठीक है। श्रेयस गोपाल एक अच्छा खासा लेग स्पिनर है, इनके पास एक हैबिट है विकेट लेने का, एक नैक है और इन्होंने विकेट चटका सकते हैं। Shreyas Gopal can be a very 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 good pick, ठीक है। उसके बाद आपका यू उमरान मालिक, उमरान मालिक को SRH ने रिटर्न किया था, बहुत अच्छा खासा पेस है, आप इनको ले सकते हो, बहुत बाउंसर शॉर्ट बॉल ये सब में माहिर है, तो आप इनको भी आप पिक कर सकते हो। Kartik Tyagi can be not, मतलब कार्तिक त्यागी शायद खेलेंगे नहीं, बट उमरान मालिक अगर नहीं खेले तो कार्तिक त्यागी एक अच्छा ऑप्शन है, खराब ऑप्शन नहीं है। नवदीप साइनी, नवदीप साइनी ने क्या है, मतलब इनको तो आप India के लिए भी खेल के दे, देख सक, मतलब देख चुके हो, ऑल टाइम एक अच्छा पिक है, क्रेडिट कम है इनका, और ये ग्रैंड लीग पे आपके लिए एक अच्छा खासा पिक साबित हो सकता है, तो नवदीप सैनी को भी आप ट्राई करना है। बट इतना बड़ा बड़ा नाम है ना ऊपर, तो वो छोड़ के नीचे के साइड आने के लिए आपके अंदर थोड़ा सा हिम्मत चाहिए, हिम्मत दिखाओ, कुछ बनेगा। और जो एक्जी के साथ इतना दिनों से जुड़े हो उनके लिए ये लाइन काफ़ी है, ठीक है, उन लोग रिस्क लेना जानते हैं। फजल हक, ठीक है, फरूकी, इन्होंने, इन्होंने ना लास्ट टाइम जो अफगानिस्तान वर्सेस बांग्लादेश हुआ था, जो हम लोगों ने कवर किया था, फजल हक को मैंने टीम पे लिया था, इन्होंने तमीम इकबाल को नचा दिया था। बहुत अच्छा बॉलर है, देखना पड़ेगा खेलते हैं फिर नहीं। ओबेड मैकॉय, ओबेड मैकॉय अच्छा खासा फॉर्म से गुजर रहा है, ठीक है, मतलब ये जब भी विकेट लेते हैं ना तो बल्क में विकेट लेते हैं, तो ओबेड मैकॉय आपके लिए भी एक बहुत बड़ा पिक साबित हो सकता है। उसके बाद कुलदीप यादव, ये पेस बॉलर है, ठीक है, ठीक है, चलो छोड़ो, ज़्यादा कुछ है नहीं, नॉर्मल ठीक ठाक बॉलर है, आप ले सकते हो। केसी करियप्पा लेग स्पिनर है, मुझे लगता नहीं है खेलेंगे आज। जगदीशन सुचित, ये अगर खेले ये एक बहुत बड़ा डिफरेंशियल पिक बन सकता है। जो लोग टीएनपीएल तमिलनाडु प्रीमियर लीग जो खेलते हैं उनको जगदीशन सुचित के बारे में पता है, जो कितना क्वालिटी बॉलर है इन्होंने, तो इनको भी देखना पड़ेगा। कुलदीप सेन, कुलदीप सेन ये, ये एक अच्छा पेस बॉलर है, यंगस्टर है, इनके पास रॉ पेस है और ये, ये विकेट ले सकता है। और ये अगर विकेट लेना स्टार्ट करेगा ना, दो से तीन विकेट इनके नाम पे आप लिख सकते हो। कुलदीप सेन एक बहुत बड़ा अच्छा पिक हो सकता है, ठीक है। और सीइंग the SRH का बैटिंग लाइनअप है ना, वो थोड़ा सा वीक है, बॉलिंग तो ठीक ठाक है बट SRH का बैटिंग लाइनअप थोड़ा सा वीक है, तो RR का बॉलर भी एक इम्पैक्ट यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद मैं और ज़्यादा बात करूँगा, ये अनुनय सिंह है शायद, ये जस्ट अ मिनट, हाँ ये अनुनय सिंह है। ये अनुनय सिंह भी प्रैक्टिस मैच से अच्छा खासा बॉलिंग किया था, इनका कुछ वीडियोस ट्विटर पे है, आप देख सकते हो, ठीक है। अनुनय सिंह भी प्रैक्टिस मैच पे अच्छा खासा बॉलिंग कर किया था, तो आप इनको भी पिक कर सकते हो। बट अभी के लिए मैं यहाँ पे क्या ही बोलूँ, मतलब रिस्क तो बहुत ज़्यादा है।
हाँ, रवि अश्विन के साथ ही जाना पसंद करूंगा। साढ़े आठ क्रेट पड़ा है, यशस्वी जायसवाल, गेन फिलिप, सारे ऑप्शंस मेरे लिए खुला हुआ है, तो मैं जायसवाल के साथ चला जाता हूँ। तो ये मेरा अभी के लिए टीम है। तो इस टीम में बहुत सारा चेंजेस आएगा after the toss, grand league का कॉम्बिनेशन, इन बैट बॉल इलेवन और फुल टॉस, सबका लिंक टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का जो ऑप्शन है, देखिए यहाँ पे तो सबके लिए एक नॉर्मल सी, मतलब सबके लिए पिक ये तीन होगा ही होगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन में तीनों बेस्ट पिक है। उसके बाद थोड़ा सा डिफरेंट जाना चाहते हो तो एडन मार्करम, केन विलियमसन, ये दोनों एक बहुत बड़ा पिक हो सकता है, तो आप इन दोनों के साथ जा सकते हो। बॉलिंग पे भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन, ये दोनों के दोनों अगर बॉलिंग फास्ट होता है तो एक बहुत बड़ा पिक बन सकता है। समझदारों के लिए इशारा काफ़ी है। आ, उसके बाद थोड़ा सा देखना पड़ेगा रिगार्डिंग द टॉस का कॉम्बिनेशन एंड पिच का एग्जैक्ट रिपोर्ट, तो उसके लिए आप कहाँ आ जाइए, आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाइए। और भूलना मत, पर पोर्तुगल वर्सेस नॉर्थ मैसेडोनिया का वीडियो कुछ ही देर में आने वाला है, उसका लिंक मैं टेलीग्राम में रात को पोस्ट करूंगा। थोड़ा सा टाइम कम मिलेगा आपको, तो वीडियो का नोटिफिकेशन चैनल का ऑन करके रखो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बहुत सारे लोग हैं जो सब बिना सब्सक्राइब करके देख चुके हो, तो अगर थाउजेंड सब्सक्राइबर हो गया ना, तब मैं लाइव में आके एक एक प्लेयर का डिस्कशन कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ शेयर करो वीडियो को, लाइक करो। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं मैच टाइम पे। Thankyou so Much.